प्रिय छात्रों, आशा है कि आप सब ठीक हों। मैं मोनिका चोपड़ा आपका हिंदी की कक्षा में स्वागत करती हूँ। छात्रों, जैसा कि आप जानते हैं, पिछली वीडियो के माध्यम से मैंने आपको माउंट आबू के विषय में संक्षिप्त रूप से बताया था। मैंने आपको बताया था कि माउंट आबू क्या है और यह क्यों प्रसिद्ध है। माउंट आबू राजस्थान का एकमात्र पर्वतीय पर्यटन स्थल है। पर्वतीय पर्यटन स्थल मीन्स पहाड़ी स्थान है जहाँ पर लोग घूमने के लिए आते हैं। माउंट आबू के अतिरिक्त राजस्थान में कोई अन्य पर्वतीय स्थान नहीं है। माउंट आबू की अनेक विशेषताएँ हैं। यह राजस्थान का एकमात्र पर्यटन स्थल माउंट आबू प्रकृति प्रेमियों को अपनी ओर आकर्षित करता है। माउंट आबू राजस्थान के सिरोही ज़िले में स्थित एक प्रसिद्ध पर्वतीय स्थल है। पर्वतीय स्थल मीन्स हिल स्टेशन है, पहाड़ी इलाका है। यह अपनी प्राकृतिक सुंदरता, जलवायु, हरी भरी पहाड़ियों, झीलों, सुंदर मंदिरों और धार्मिक, अन्य धार्मिक स्थानों के कारण प्रसिद्ध है। यहाँ का वातावरण जो है वो राजस्थान के अन्य शहरों से अलग है। यह स्थान राज्य के अन्य हिस्सों की तरह गर्म नहीं है। छात्रों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से माउंट आबू का विस्तार रूप पढ़ेंगे और आप भी मेरे साथ साथ पढ़ना। जैसा आप जानते हैं कि हमारे देश में विभिन्न राज्य हैं और इन राज्यों में घूमने के अनगिनत स्थान हैं। माउंट आबू राजस्थान का एकमात्र पर्वतीय प्रदेश एक अद्भुत पर्यटन स्थल है। आओ माउंट आबू के बारे में पढ़कर जानें। माउंट आबू राजस्थान का एक पर्वतीय पर्यटन स्थल है। इस पर्यटन स्थल की अनेक विशेषताएँ मौजूद हैं, जो प्रकृति प्रेमियों को अपनी ओर आकर्षित करती हैं। झील का किनारा, ऊँचे घने वृक्ष, टेढ़े मेढ़े रास्ते, डूब डूबते सूरज का मनोरम दृश्य सहज ही प्रकृति प्रेमियों को अपनी ओर आकर्षित करता है। क्या है? झील का किनारा, ऊँचे घने वृक्ष, ऊँचे नीचे टेढ़े मेढ़े रास्ते, डूबते सूरज का मनोरम दृश्य सहज ही प्रकृति प्रेमियों को अपनी ओर आकर्षित करता है।
माउंट आबू सिरोही ज़िले में गुजरात की सी, गुजरात की सीमा से सटी अरावली पर्वत श्रृंखला के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। कहाँ स्थित है? गुजरात की सीमा से सटी अरावली पर्वत श्रृंखला के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। वैसे तो यहाँ सैलानियों वर्ष भर सैलानी आते रहते हैं, पर गर्मियों में तो यहाँ सैलानियों का सैलाब उमड़ पड़ता है। सैलानी क्या होते हैं? जो लोग घूमने वाले होते हैं, पर्यटक होते हैं, उनको सैलानी बोलते हैं। यहाँ नक्की झील के पास शाम के समय घूमना व बोटिंग करना पर्यटकों को विशेष रूप से प्रभावित करता है। क्या करना है? नक्की झील है जो शाम के समय वहाँ पर लोग जाते हैं घूमने के लिए और बोटिंग करने के लिए। बोटिंग मीन्स जो किस, किश्ती होती है उसमें बैठकर घूमने के लिए यह लोगों को बहुत प्रभावित करता है। नक्की झील राजस्थान की एक ऐसी झील है जो सर्दियों में अक्सर जम जाती है। क्या करती है? नक्की झील है जो राजस्थान की एक ऐसी झील है जो सर्दियों में अक्सर जम जाती है। झील के किनारे स्थित यहाँ के मुख्य बाजारों में शाम का, शाम को एक मेला सा लगता है। यहाँ बिकने वाली अधिकतर वस्तुओं पर राजस्थानी व गुजराती छाप नज़र आती है। क्या जो यहाँ पे वस्तुएँ बिकती हैं वो राजस्थानी और गुजराती होती है? क्यों? क्योंकि अराव माउंट आबू है जो गुजरात की सीमा से और राजस्थान के बीच में है। कहा जाता है कि देवताओं ने अपने नाखूनों से इस झील को खोदा था, इसलिए इसका नाम नक्की झील पड़ा। क्यों पड़ा इसका नाम नक्की झील? क्योंकि देवताओं ने इसे अपने नाखूनों से खोदा था, इसलिए इसका नाम नक्की झील पड़ा। नक्की झील से तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित दिलवाड़ा मंदिर पाँच जैन मंदिरों का समूह है। कहाँ है? नक्की झील से, जो हमारी नक्की झील है उससे तीन किलोमीटर की दूरी पर जाकर दिलवाड़ा मंदिर है, जो पाँच जैन मंदिरों का समूह है। ये मंदिर संगमरमर पर शानदार कारीगरी का अद्भुत नमूना है। इन मंदिरों का निर्माण ग्यारहवीं से तेरहवीं सदी के बीच हुआ था। कब हुआ था इनका निर्माण? ग्यारहवीं से तेरहवीं सदी के बीच हुआ था। प्रमुख मंदिरों में बावन छोटे मंदिरों का गलियारा है, जिसमें जैन तीर्थंकरों की प्रतिमाएँ हैं। जैन तीर्थ, जैन तीर्थंकरों की क्या है? प्रतिमाएँ मीन्स मूर्तियाँ हैं। कहा जाता है कि 1500 कारीगरों ने 14 वर्षों तक काम किया था, तब इन खूबसूरत मंदिरों का निर्माण हुआ। कितने कितने कारीगरों ने काम किया था? 1500 कारीगरों ने। कितने वर्ष? 14 वर्ष काम करके इन खूबसूरत मंदिरों को बनाया था। दिलवाड़ा मंदिर से पाँच किलोमीटर आगे बढ़ने पर स्थित है अचलगढ़ का किला। हमारा दिलवाड़ा मंदिर है। दिलवाड़ा मंदिर कौन सा है? जैन मंदिरों का एक समूह है जो संगमरमर की शानदार कारीगरी का अद्भुत नमूना है। इस दिलवाड़ा मंदिर से पाँच किलोमीटर आगे चलने पर अचलगढ़ का किला है। अचलगढ़ का किला यह परमार राजाओं द्वारा बनवाया गया था। बाद में राणा कुंभा ने इसका पुनर्निर्माण करवाया। पुनर्निर्माण मीन्स इसका फिर से निर्माण कराया, इसको फिर से बनवाया। यहाँ अचलेश्वर महादेव के नाम से भगवान शिव का मंदिर है। क्या है? अचलेश्वर महादेव के नाम से अचलेश्वर महादेव शिव मंदिर, जैसे मैंने आपको पिक्चर में दिखाया है, अचलेश्वर महादेव के नाम से भगवान शिव का मंदिर है। मंदिर के पीछे मंदाकिनी कुंड है। पहले कुंड बनवाते थे पानी के। यह ठीक मंदिर, शिव मंदिर के पीछे है। इसका नाम है मंदाकिनी कुंड। यहाँ सोलहवीं शताब्दी से बन सोलहवीं शताब्दी में बने कलात्मक जैन मंदिर भी हैं। कब के बने? सोलहवीं शताब्दी में जो कलात्मक जैन मंदिर बने थे वो है। माउंट आबू पर एक सनसेट पॉइंट है, जहाँ अस्तगामी सूर्य के अप्रतिम सौंदर्य व बदलते रंगों की अभूतपूर्व छटा को देखते हुए दर्शक आत्मलीन हो जाते हैं। सनसेट पॉइंट क्या है? जहाँ पर जब सूरज छिपता है। यह राजस्थान के माउंट आबू में है, एक सनसेट पॉइंट है, जहाँ पर जब सूरज डूबता है, सूरज अस्त होता है, उसके अप्रतिम सौंदर्य व बदलते रंगों की, जब सूरज छिपता है तो उसके कलर चेंज हो जाते हैं, रंग चेंज होते हैं, उसकी अभूतपूर्व छटा, अभूतपूर्व छटा मीन्स जैसा पहले कभी देखा ही ना हो हमने, ऐसा देखते हुए, अभूतपूर्व छटा को देखते हुए दर्शक आत्मलीन हो जाते हैं। उस छटा को, उस चीज़, उसको, उसके बदलते रंगों को देखकर लोग खुद में ही खो जाते हैं। माउंट आबू में मेंढक के आकार की एक चट्टान भी है। किसके आकार की? मेंढक के आकार की एक चट्टान है, जिसे टोड रॉक के नाम से जाना जाता है। मेंढक के आकार की जो चट्टान है उसको किस नाम से जाना जाता है? टोड रॉक। और यहाँ नन रॉक नाम की एक और चट्टान है, जिसे देखकर ऐसा लगता है जैसे कोई स्त्री घूंघट निकाल कर बैठी हो। स्त्री कौन होती है? कोई लेडीज़, जैसे पुराने समय में जो हमारी दादी परदादी होती थी वो ना सबसे घूंघट करती थी। घूंघट मीन्स आगे से दुपट्टा लेके पल्ला ले लेना। वैसे ही ऐसा लगता है इस चट्टान को देखकर कि कोई स्त्री वहाँ पर घूंघट निकाले बैठी हो। माउंट आबू से 15 किलोमीटर की दूरी पर अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी। कितनी दूरी पर? 15 किलोमीटर। कहाँ से? माउंट आबू से 15 किलोमीटर की दूरी पर अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है। क्या है? गुरु शिखर। यहाँ पहुंचकर ऐसा लगता है मानो हम बादलों के बीच आ गए हों। कहाँ पे है? जैसे हम जब हम गुरु शिखर चोटी पर जाते हैं तो वहाँ पे पहुंचकर ऐसा लगता है जैसे हम बादलों के बीच में पहुँच गए हैं। यहाँ से नीचे देखने पर बड़ा ही अद्भुत दृश्य दिखाई देता है। अद्भुत मीन्स आश्चर्यजनक, वंडरफुल दृश्य देखने दिखाई देता है। अपने अंदर विभिन्न मनमोहक स्थलों व आकर्षणों को समेटे माउंट आबू एक ऐसा पर्यटन स्थल है जहाँ आने वाले पर्यटकों को, जो यहाँ आने वाले पर्यटकों को, को आत्मविभोर कर देता है। क्या कैसा इसका दृश्य मनोरम है और आकर्षण है जो लोगों को अपनी ओर आकर्षित करता है। वह यह माउंट आबू ही वह स्थान है जो वहाँ पे आने वाले लोगों को, पर्यटकों को, सैलानियों को आत्म विभोर कर देता है। आत्म विभोर मीन्स उनको प्रसन्न करता है, खुश होता है। इस पाठ के माध्यम से बच्चे हमने पढ़ा है कि माउंट आबू ही एक ऐसा स्थान है जो कि शब्दों के द्वारा ही अपनी खूबसूरत यात्रा का वर्णन करवाता है। छात्रों, अब हमने इस कहानी के विषय में विस्तार से पढ़ लिया है। आप ही इस कहानी को पढ़ना और समझना। धन्यवाद।